सनी देवल सन राजवीर देवल, पूनम डिलॉन्स दॉटर पलोमा ठकेरिया और सूरज बरजात्या सन अवनीश एस बरजात्या आर सेट टू मेग देब्यू विद दोनो ना ना तीनों एक्टर्स नहीं हैं राजवीर और पलोमा अपना एक्टिंग डेब्यू कर रहे हैं और अवनीश अपना डारेक्टोरियल डेब्यू सेट अगेंस दे बैकड्रॉप अफ लैविश देस्टिनेशन वेडिंग दोनों is all about देव यानि की राजवीर देवल और मेगना यानि की पलोमा ठकेरिया अब देव हैं ब्राइट के फ्रेंट और मेगा हैं लड़के वालों की तरफ से दोनों के ही दिल टूटे हुए हैं दोनों मिलते हैं अपने अपने दोस्त की शादी में और दोनों को दुबारा प्यार हो जाता है अब कुछ ऐसा सा प्लोट है इस फिल्म का देव और मेगा दोनों के ही दिल पहले से ही तूटे हुए हैं मेगा अभी अपनी 6 साल के लंबे रिलेशन्शिप को पीछे छोड़के इस शादी में आई हैं और दूसरी तरफ देव अपनी गर्ल्फरिंड अलीना की शादी में आये हैं and has moved on देव is very old school romantic और वो अभी इस बात से उभर नहीं पाए कि अलीना की शादी हो रही है और वो उन्हें ये तक नहीं बोल पाए कि वो उनसे कितना प्यार करते हैं हे भगवान ये आज के समाने की कहानी तो नहीं लग रही कुछ 80s का रोमांस लग रहा है चलो कोई नहीं अब जो है सो है दोनों का ट्रेलर गिवस अग्लिम्स ओफ देव और मेगना साथ अनेश्पेक्टेड मीटिंग and their connection a heartbroken boys meet a heartbroken girl and they end up falling in love with each other so very boring and not at all millennial location, music और पूनम डिलो सब कुछ सही है इस ट्रेलर में सिवाह राजवीर देवल के वैसे कुछ सालों पहले राजवीर के बड़े भाई करन देवल ने भी अपना डेब्यू किया था जो डेब्यू काम और डिजास्टर जादा था अब देखते हैं राजवीर क्या कमाल दिखाते हैं all in all दोनों का ट्रेलर बहुत सिंपल और साथा है इस ट्रेलर में मेकर्ज ने पूरी की पूरी कहानी बताना सही समझा ताकि जो बे इस फिल्म को देखने आए उसे पता हो कि what's in store for them अब इस फिल्म का तब भगवान ही माले के तब म्यूजिक आफ दोनों इस कंपोस्ट बाई शंकर, एहसान और लॉय फिल्म इस पेंड बाई अवनीश एस, बरजातिया और मनुशर्मा आफ्टर मैंने प्यार किया है स्टारिंग सल्मान खान और भागिश्री पूरे 33 सालों के बाद राजश्री प्रोडक्शन एक आउट औन आउट रोमांटिक फिल्म प्रोडूस कर रही है हेल्म भाई फिल्मेकर और प्रोडूस बाई सूरज बरजातिया सन अवनीश एस बरजातिया दोनों इस सट टो रिलीज ओन ओक्टोबर 5 वैसे आपको दोनों का ट्रेलर कैसा लगा आप हमें अपनी राइ हमारे कमें सेक्शन में जरूर लिखके भेजें और लाइस हापनी शबस्क्राइब कर दो चानल को वे बांबी बॉस्टेब्याइंटनमें